नमस्कार, ओम साई राम बंधु। मैं सुजय खंडेलवाल हर हफ्ते की तरह इस हफ्ते भी आपके सामने लेके आया हूँ एक नई डिवोटी को जो कि बैंगलोर से है। और आप देखिए वो मेरे लिए इतना ब्यूटीफुल एक गिफ्ट लेके आई हैं, बाबा की ब्लेसिंग्स लेकर आए हैं। तो आइए हम इंट्रोड्यूस करते हैं आपको आज की हमारी डिवोटी को, जिनका नाम है संस्कृति जी एंड ये बैंगलोर से हैं। ओम साई राम संस्कृति जी।
ओम साई राम।
संस्कृति जी का बाबा के साथ में एक अलग ही रिश्ता है, एक जो कि ये खुद बताएंगी अपने मुख से। तो चलिए संस्कृति जी, सबसे पहले दर्शकों को बताइए कि बाबा के बारे में आपको कब पता चला।
ओम साई राम। बाबा को मैं 1990 से जानती हूँ। जब मैं शायद 3 या 4 साल की थी <clears throat> तब से लेके बहुत खूबसूरत सफ़र है मेरा उनके साथ। बहुत सारी लीलाएं मैंने अनुभव किया है। उनका मेरे साथ रहना भी मैंने अनुभव किया है इन सालों में। क्योंकि बाबा मेरी ज़िंदगी में बहुत मैं कम उम्र की थी जब बाबा मेरी ज़िंदगी में आए, तो मैं खुद नहीं जानती थी कि वो मेरे साथ क्या कर रहे थे, क्योंकि मेरा पहला शिरडी का विजिट था 1990 में, जब मैं 4 साल की थी। और तब जब शिरडी में गई थी पहली बार तो द्वारका माई खुला हुआ था, धुनी खुली हुई थी, उतना सारा भीड़ नहीं था और अभिषेक खुद कर सकते थे। और जो घर वाले बताते थे कि मैं 20-25 बार कम से कम वो द्वारका माई की पादुका टच करे थी, तब मैं खुद नहीं जानती थी कि वो कौन था, क्या था, कुछ नहीं जानती थी। खाली ओम साई राम एक ही शब्द है जो जानती थी तब से और अब तक। बहुत खूबसूरत सा।
सही कहा संस्कृति जी ने, 4 वर्ष की आयु में तो एक बच्चा कुछ नहीं जानता कि बाबा कौन है, क्या है। वो खेल खेल में बाबा के साथ में शिरडी में जाकर 1990 में जब वो सिर्फ 4 वर्ष की आयु की थी, तब से आज तक उनका सफ़र है। तो आइए संस्कृति जी, भक्तों को बताइए कि आपका बाबा के ऊपर में विश्वास कैसे जमा।
विश्वास पहली बार जब मैं बाबा को अनुभव किया, छोटी थी तब से बेड के पास एक बाबा हमेशा होती थी। मेरा पहला बाबा का जो मैंने अनुभव किया वो है इंदिरा नगर बाबा टेम्पल में। मैं बहुत छोटी सी थी तब पहली बार बाबा का मंदिर कदम रखा था। तो बाबा के ऊपर विश्वास, पता नहीं वो विश्वास का शब्द भी क्या है, पर ब्लाइंड फेथ जो होता है कि हाँ वो मेरे साथ है, वो मेरे पास है और मेरा हर कदम पे, हर मुश्किल पे, हर कठिनाई पे वो मेरा साथ है, ये मैं हमेशा अनुभव किया। उदी पे मैं बहुत विश्वास करती हूँ। बहुत साल उदी के पानी मैं पीती थी और अभी भी पीती हूँ। जो भी खाना मतलब घर में बनाती है, हमेशा बाबा को रख के फिर खाने की आदत है। हर गुरुवार, पता नहीं कब से, पर हर गुरुवार मैं जानती हूँ कि बाबा को उपवास अच्छा नहीं लगता था, सच्चरित्र में भी लिखा हुआ है, पर फिर भी बहुत साल मैं थर्सडे का दिन उपवास रखती थी, अभी भी रखती हूँ, आदत बन गई है। पर हाँ, विश्वास वो जरूर जगाता है। कभी कभार सपनों में आते हैं, कभी कभार अभी ऑटो में जाते हैं बाबा दिखते हैं, कुछ ना कुछ तो वो करते हैं, पर वो विश्वास जगाते हैं। बहुत लोगों को शायद ये फनी लगेगा, पर उसको मैं नॉटी बॉय बोलती हूँ। और वो नॉटी बॉय बहुत कुछ करता है मेरे लिए, पता नहीं कहाँ से आते हैं। जब एक मुश्किल में हूँ, कुछ परेशानी है, तब इमीडिएटली ओम साई राम बाबा मेरे को ये मदद कर दो प्लीज। 1-2 सेकंड में बिना मैं रियलाइज करते हुए वो आके वो बताता है कि मेरे साथ है।
देखिए कैसा विश्वास है ये संस्कृति जी का, जो कि मैंने आपको कहा था कि इनका कनेक्शन बाबा के साथ में कुछ अलग सा है। ये बाबा को नॉटी बॉय करके पुकारती हैं, बाबा के साथ बातें करती है। कभी कभी तो ये बाबा के स्ट्राइक पे चली जाती है <laughs> कि बाबा आपने नहीं किया ये तो मैं स्ट्राइक पे गई। तो ऐसा है इनका बाबा के साथ में एक रिश्ता, एक अटूट विश्वास, जो कि 3-4 साल की उम्र से और आज इतने वर्ष हो गए, करीब 32 वर्ष 1990 से 2022, 32 वर्ष का इनका वो कनेक्शन बाबा के साथ में है। तो चलिए Sanskrithi Ji, भक्तों को बताएं कि बाबा के कुछ मिरेकल्स तो इतने होते हैं डिवोटी के लाइफ में, जैसे आप कहती है कि तुरंत बाबा कर देते हैं, किसी कठिनाई से बाहर निकाल देते हैं, बट कुछ एक मिरेकल स्टोरीज बाबा की भक्तों के सामने रखें प्लीज।
जी। जी, जैसे आप सबको मैंने बताया, मैं साई बाबा को नॉटी बॉय बोलती हूँ और मैं स्ट्राइक करती हूँ उनके साथ, पर वो 3 दिन में वो इतना <coughs> कुछ कर देता है कि मेरे को खुद कभी कभार मेरे को भी हंसी आता है वो जो करते हैं। सुबह 3:30 बजे मेरे को उठाते हैं और बोलते हैं मेरे को दिया जलाओ। मैं अगर स्ट्राइक पे नहीं हूँ तो जनरली मैं हर दिन 9 दिए तो लगाती ही हूँ, पर जब मैं स्ट्राइक में हूँ तो बोलती हूँ मैं नहीं लगाऊंगी, आप आके आंसर करो फिर मैं लगाऊंगी करके मैं लाइट स्विच ऑफ करके सो जाती हूँ। तो वो करता है 3 दिन में। और कभी कभार जब मैं स्ट्राइक करके बोलती हूँ उनका चेहरा बहुत उदास सा दिखता है मेरे लिए। तो जब मैं आरती करती हूँ बाबा का तो वो आते हैं साक्षात रूप, वो दर्शन वो देखते हैं मेरे को आरती करते हुए। मैं बहुत बार मैंने ये अनुभव मैंने किया। मेरा 2 हेल्थ का मिरेकल्स है। मैं एपिलेप्टिक था, मेरे को फिट्स आते थे, मैं सोडियम वैल्प्रोएट लेती थी। जब मैं बीबीएम में थी अचानक एक सपना आया कि शिरडी आके एक टैबलेट हुंडी में रख के फिर स्टॉप करो। तो ये मैंने ऐसे ही फॉलो किया, जहाँ पे अचानक से शिरडी गई, एक दिन उठा बोला मेरे को शिरडी जाना है, गई, वो मेडिसिन हुंडी में डाली, बोला बाबा को कि मैं स्टॉप कर रही हूँ, आप देख लेना, आपके ऊपर मैं छोड़ती हूँ करके वो स्टॉप किया। अभी 15 years, more than 15 years I am medicine free. मैं वैल्प्रोएट नहीं लेती हूँ और मैं फिट फ्री हूँ। ये एक है। दूसरा मेरे को एक
मेरे को गूज़बम्प्स आ रहे हैं आपकी ये स्टोरी सुनकर। आप खुद देख पाएंगे यहाँ पर कि किस प्रकार बाबा के ऊपर में विश्वास रखकर, और बाबा ने ही खुद कहा कि शिरडी में आकर मेरी हुंडी में डाल दे दवाई और मैं सब ठीक कर दूंगा। और वो विश्वास, और 15 साल हो गए कि अब इनको फिट नहीं आती, इससे बड़ा चमत्कार और क्या हो सकता है। ऐसे ही असंख्य असंख्य रोग बाबा दूर करते हैं, किस प्रकार से ब्लेस करते हैं डिवोटीज को। तो कंटिन्यू कीजिए संस्कृति जी, आप क्या बता रही थी?
मेरा एक और अजीब सा कॉफ था, वो कॉफ के लिए कोई दवाई नहीं थी। हजारों दवाई मैंने लिया, कॉफ सिरप्स लिया, होम रेमेडीज किया, होम्योपैथी ली, आयुर्वेदिक ली। उसके लिए वो रात में एग्जैक्टली 9 बजे शुरू होती थी या नाइट में, जनरली इवनिंग या लेट नाइट पे, और ख़त्म होती थी सुबह 2 बजे या 2:30 बजे। एक दिन मेरे को अचानक, 5 साल से मैं वो गुजर रही थी, एक दिन अचानक लगा मंदिर जाके देखते हैं कि क्या होता है करके। मैं वॉकिंग, मंदिर तो 2 मिनट का वॉकिंग डिस्टेंस था, तो मैं मंदिर जाती थी। मंदिर गई और वहाँ पे आरती चल रही थी। जब आरती चल रही थी तो मैं डीप मेडिटेशन पे गई थी। मेरे को मेडिटेशन क्या होता है पता ही नहीं था, खाली आरती पे डीप ट्रांस गई थी और वो कॉफ कहाँ पे चली गई पता ही नहीं। वो कॉफ तो डिसअपियर मंदिर में ही हो गई थी। तो वो करता है, पर सबूरी होनी बहुत ज़रूरी होता है, पर वो करता है। शिरडी में मेरे को बहुत सारे अनुभव है। मैं हर साल शिरडी जाती हूँ। एक बार मेरे को ऐसा हुआ था कि मेरे पास वहाँ पे सब आंटी अंकल्स को जानती हूँ। अभी तो मैं टीचिंग फील्ड में हूँ, पर जब शिरडी जाती हूँ तो मैं 8 स्टैंडर्ड की लड़की से मैं मैनेज कर ही लेती हूँ। तो 1 घंटे 2 घंटे कभी कभार सिक्योरिटी आंटी और अंकल को मैं बेक करके भी मैं काकड़ आरती के लिए मैं गई हुई हूँ। तो एक बार मेरे पास आरती का पास था और मैं जा रही थी मध्याह्न आरती का पास था, तो मैं जा रही थी अंदर और सिक्योरिटी अंकल ने मेरे को आके बोला था कि आपको कोई बुला रहे हैं मंदिर के अंदर। मैं बोला 15 मिनट आरती के पहले तो क्यों स्टॉप करते हैं, मेरे को क्यों बुला रहे हैं? तो वो मेरे को बुलाया था और मैं अंदर गई थी मेन मंदिर में, कोई नहीं था, खाली सिक्योरिटी आंटी अंकल और वो पंडित जी थे। तो मैं गई थी अंदर और जब मैं गई थी तो फिर भी मैं फ्रीज हो गई थी वहां पे जाके। वो बोला सेंटर के बीच में जो पैसेज होता है, भक्त बहुत सारे फूल लेके आते, फूल कभी कभार तो गिरते। वो बोला इसे साफ कर। मैं बोला ठीक है, मैंने झाड़ू पोछा किया। तब मैंने बोला मैं किधर पे खड़ी रहूं, मेरे पास तो पास है, क्योंकि दो क्यू है, एक क्यू तो पादुका के साइड पे आता है, एक तो समाधि मंदिर के साइड पे जाते हैं। तो मैं बोला मैं किस क्यू पे खड़ी रहूं? तो वो बोला नहीं, आप उस क्यू पे भी नहीं, इस क्यू पे भी नहीं, भजन लोगों के साथ जहाँ पे लेडीज अलाउ नहीं करते हैं वहां पे रह के मेरे को वो दर्शन मैं जिंदगी में कभी नहीं भूल सकती। मैं रोंगटे खड़े होते हैं जब मैं बात करती हूँ भी। वहां पे पूरा मेन थे, मैं एक ही लड़की थी। मेरे को जनरली धूप आरती, काकड़ आरती, मध्यान्ह आरती, शेज आरती सब बाय हार्ट आते, पर उस दिन मैं फ्रीज हो गई थी, मेरे मुंह से शब्द नहीं आ रहे थे और मेरे रोंगटे खड़े, पूरे आधे घंटे में सिर्फ रोई, और वो एक ही थी जो मैं कर पाई वहां पे। द्वारका में पे मैं 5 दिन 5 रात मैंने गुजारी और beautiful souls I have met sitting in night. Vinny माँ को मिलने का मौका मिला मेरे को, बाबा अय्यर जी को मिलने का मौका मिला, फिर बहुत सारे बाबा के वंशराज जो भी है मेरे को मिलने का अवसर बाबा ने दिया। बहुत अच्छा लगता है शिरडी जाती हूँ। साई सच्चरित्र में जब मैं बाबा की साई सच्चरित्र के बारे में मैं जानती तक नहीं थी जब बाबा मेरी जिंदगी में आए, पर आज के डेट में मैं हर दिन एक चैप्टर तो मैं सच्चरित्र को मैं पढ़ती हूँ। मैं हर भक्त को मैं ये बोलती हूँ कि प्लीज हर दिन साई सच्चरित्र जरूर पढ़े, वो आपकी जिंदगी जरूर बदलवाएगा। मैं हर थर्सडे सच्चरित्र का पारायण मैं करती हूँ। उदी में बहुत विश्वास है मेरी। उदी तो मेरे लिए मेरी जान है, मतलब उदी के बिना मेरी जिंदगी क्या है मैं जानती तक नहीं हूँ। बहुत सारे मतलब बाबा बहुत मेरे हर जगह पे वो है, ये मैं बोल सकती हूँ। बहुत सारे लोग बाबा ने मेरे को मिलाया, कैसे मैं खुद नहीं जानती। मिलिंद जी मेरे को कैसे मिले, मिलिंद जी तात्या कोटे जी का वंशराज है।
वो मेरे को एक रैंडम नंबर से मेरे को कॉल आता है, मैसेज आता है व्हाट्सएप में कि आपके लिए कोरियर है। तो मैं सोचा कौन सा कोरियर, तो बोलते हैं कि मैं शिरडी से हूँ। मैं बोला ठीक है आप शिरडी से तो ओम साई राम मेरे लिए प्रे कीजिएगा। तो वो बोलता है मैं मिलिंद जी हूँ, मैं तात्या कोटे पाटिल जी का वंशराज हूँ। तो मेरे को अचानक ये लगा कि बाप रे, ये मेरे को कैसे कॉल की आउट ऑफ नोवेयर, कि वो मेरे को कॉल कैसे किया। तो मैंने तुरंत उनको कॉल करके उनसे मैंने बात किया था। और वो बहुत मतलब अभी भी मैं जब भी शिरडी जाती हूँ तो बाइजामा के वहाँ पे ही रुकती हूँ और उनके पास बाबा के पॉकेट है, मिलिंद जी के घर में है, तो कभी भी जाती हूँ तो मैं दर्शन ज़रूर करती हूँ।
पॉकेट मतलब?
बाबा का जो ड्रेस का पॉकेट उनके घर में है, मिलिंद जी के घर में है।
अच्छा, तो आप उनके घर पे रुकती हैं या बाइजामा के वो जो
नहीं, वहाँ पे उनके घर के पास साई अंश करके एक होटल है, तो वहाँ पे मेरा स्टैंडर्ड जब भी जाती हूँ तो वहाँ पे ही रुकती हूँ।
होटल बना हुआ है, होटल है उसके अंदर। भक्तों, तात्या कोटे पाटिल के वंशज नीलेश जी का भी वीडियो ने एक उनके वंशज में नीलेश जी हैं, उनका भी वीडियो हमने शूट किया था।
मिलिंद जी।
बहुत काफ़ी वीडियो पहले होगा, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो उसके अंदर एक बहुत मतलब अमेजिंग मिरेकुलस स्टोरी है एक 80+ ईयर की महिला की। आप वो वीडियो देखिएगा, बहुत ही रोमांचक वीडियो, कैसे बाबा ने उस महिला को दर्शन कराए जो कि स्ट्रेचर पे थी। वो अमेजिंग वीडियो मुझे अचानक से अभी याद आ गया संस्कृति जी के इस एपिसोड के रिकॉर्डिंग के बीच में। तो प्लीज़ कंटिन्यू संस्कृति जी, और कुछ मिरेकल्स आप शेयर करना चाहेंगी?
बहुत सारे हैं, मतलब <laughs> बचपन से लेके अभी तक। कोविड के टाइम पे जब पूरा देश लॉकडाउन पे था और ऑटोस या कुछ भी नहीं था, तब मेरे को एक मंदिर में सेवा करने का मौका मिला था, जहाँ पे सुबह और शाम वहाँ पे पंडित जी आ नहीं सकते थे क्योंकि पुलिस उनको अलाउ नहीं करते थे आने के लिए। तो सुबह और शाम डेली मंदिर जाके बाबा का ड्रेस चेंज करके आरती करके नैवेद्य करके करती थी। ये मेरा 2 महीने का रूटीन मॉर्निंग और नाइट थी, क्योंकि मैं एक हीलर हूँ, जयादी ने मेरे को अट्यून किया था और अभी मेरा लेवल 3 का अट्यूनमेंट होने वाले हैं। तो कोविड केसेस बहुत सारे आते थे और बहुत कुछ बाबा ने मेरे को माध्यम बनाया, उनको ठीक करने का माध्यम बनाया।
बहुत बहुत धन्यवाद संस्कृति जी, इतनी सारी मिरेकल स्टोरीज और किस प्रकार देखे बाबा ने उन्हें शिरडी में सेवा देने का मौका दिया। बाबा ने उन्हें आरती के बीच में, मध्याह्न आरती के बीच में, जहाँ की कोई महिला को अलाउ नहीं करते, वहाँ पर इन्हें बुलाया एंड वहाँ पर ये आरती कर पाई, जो कि एक मतलब इतनी बड़ी मिरेकल है जो कि होती नहीं है कभी भी। कैसे इनका नाम लेकर और इनको पुकारा गया आउट ऑफ नोवेयर, ये बाबा ही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता। तो इनकी सेवा भाव और भक्ति जो है वो अटूट है बाबा के ऊपर में। तो संस्कृति जी, दर्शकों को अगर आप कुछ बोलना चाहें बाबा के बारे में या कोई एडवाइस देना चाहें तो प्लीज़।
दो ही मैसेजेस है। एक है why fear when I am here, वो बाबा हमेशा बोलते हैं। और एक और है, एक है श्रद्धा, दूसरा है सबूरी। श्रद्धा बहुत आसान होता है बट सबूरी बहुत मुश्किल होता है, और वो सबूरी में ही बाबा तेरा साथ हमेशा होता है।
बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज दिया संस्कृति जी ने कि श्रद्धा रखना आसान है बट सबूरी हम कभी कभी भूल जाते हैं, हम टूट जाते हैं और इधर उधर बिखर जाते हैं। तो सबूरी रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बाबा अगर हैं तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। बाबा सब कुछ ठीक कर देते हैं, बस रखना पड़ेगा हमें उनके ऊपर में अटूट विश्वास। तो चलिए आज का एपिसोड यहाँ समाप्त करते हैं। अगर आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया सब्सक्राइब बटन दबाएं। पास में एक बेल आइकॉन है, उसे दबाने से आपको नोटिफिकेशंस मिलेंगे। अगर आपके पास में कुछ बाबा के एक्सपीरियंसेस हो, लीलाएं हो, मिरेकल स्टोरीज हो, तो कृपया मेरे से व्हाट्सएप पे कनेक्ट कीजिएगा। We would love to shoot your video also. ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और ओम साई राम लिखें एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास में पहुंचाएं, क्योंकि बाबा की लीलाएं जितनी आगे बढ़ेंगी उतनी ही लोगों के ऊपर में ब्लेसिंग्स बढ़ेगी, उतने ही लोग कृपालु फील करेंगे। हम जिस प्रकार बाबा के ग्रैटिट्यूड में उनकी लीलाएं पूरी दुनिया के सामने लेके आना चाहते हैं, ऐसे ही डिवोटियों के माध्यम से, ताकि पूरी दुनिया जान सके कि साई बाबा कौन है। बाबा सिर्फ और सिर्फ 103 वर्ष पहले तक यहाँ पर पार्थिव शरीर में हमारे साथ में प्रस्तुत थे। कृष्ण और राम को तो 5-5 हजार साल पहले किसी ने देखा नहीं, बट जैसे अभी संस्कृति जी ने बताया कि उनके वंशज जो कि तात्या कोटे पाटिल, बायजाबाई, लक्ष्मीबाई और कितने फैमिलीज आज भी शिरडी में हैं। और शिरडी जो कि एक छोटा सा बिंदु जिसे कोई नहीं जानता था, वो आज पूरी दुनिया में प्रख्यात है। लोग देश विदेश से आते हैं बाबा के दर्शन के लिए, उनकी ब्लेसिंग्स लेने के लिए और उनका आशीर्वाद लेने के लिए। तो चलिए हम आप सभी का धन्यवाद कहते हैं, संस्कृति जी का भी धन्यवाद कहते हैं कि उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला यहाँ पर आकर इस वीडियो को शूट करने के लिए। Thank you. Om Sai Ram.
Om Sai Ram.